दोहजार तेइस के बाद अब दोहजार सत्ताइस के वर्ल्लकप का वेन्यू भी हो चुका है ते साथ ही रिंकु सिंग और यशश्वी जैस्वाल की ट्रेडिंग पर भी आ चुकी है बड़ी अपडेट नमश्का दोस्तों मैं यश्टिवारी आप देख रहे हैं क्रिकेट के बाद से ही चाहे 2024 का IPL हो चाहे वर्ल्लकप हो चाहे 2024 के लिए ट्रेडिंग या ऑक्षन की बाते हो खबरे हो तमाम न्यूस खबरे अपडेट हर रोज सबसे पहले हम आपकी स्क्रीम पर परोस्ते हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दीचे सब्सक्राइब का बटन नीचे पजी हुई टीम आखिरकार एक खराब दिन आया सबसे बुरी बात ही हो गए कि फाइनल के दिन ही वो खराब दिन आना था और इवेंच्वली ऑस्ट्रेलिया के हाथो हार का सामना करना पड़ा ऑस्ट्रेलिया ने छटवी बार जो है कल रात में वर्ल्लकप जीत लिया हमद देखो सब कुछ अपने हिजाब से नहीं हो सकता और क्रिकेट तो ऐसा है ना कि अनिश्टता होगा खेल है सारी प्रेडिक्शन फेल है तो वही फाइनल में होता हुआ देखा तो कॉग्रेजुलेशन्स तो ऑस्ट्रेलिया एंड इंडिया क्योंकि जिस तरह का क्रिकेट हिं है सीना दो चौड़ा हो गया चलिए दोस्ता आगे बड़ते आसे बात कर लेते दिनवर की दूसरी बड़ी रिपोट की तो यह खबर दोस्तों प्लेयर्स के अवाले से निकल कर आ रही है हार के बाद हिंदुस्तान के कई प्लेयर्स इमोशनली तूटते हुए मैदान में ही में थे और सभी इमोशनल हो गए तो इस पर में क्या बोल यार होना भी था और मतलब इन प्लेयर्स ने बहुत महनत की थी इन प्लेयर्स ने अपना सब कुछ जोग दिया था इस वर्ल्लकप के लिए खेर सब कुछ अपने हसाब से नहीं चलता फिर वही बात चलिए दोस्तो आगे बढ़ते हैं अब बात कर लेते हैं दिन पर की तीसरी बड़ी खबर की तो ये खबर निकल गर आ रहे हैं दोस्तों वर्ल्लकप के प्राइज मनी के हवाले से औस्ट्रेलिया को वर्ल्लकप का प्राइज मनी मिल गया चार मिलियन यूस डॉलर 32 करोड हिंदूस्तानी र लेकिन जो मेजर चंग है वह विनर और रनर अब को मिलता है भारत को दो मिलियन मतलब लगबाग 16-17 करोड रुपए के आसपास हिंदूस्तान को भी मिला हाला कि भारत के लिए पैसों के लिए हवाले से यह वल्लकप ज़रूरी नहीं था हिंदूस्तान के लिए वल्लकप ब एक इंसान की बोल लगी हुई थी विया की हाँ जीतना है पर अब क्या कर सकते भाई मैं तो यही बोलूँगा कल से यही बोल रहा हूं कि अब हार गये हैं बुरा दिन था वो निकल गया वो फाइनल के दिन ही आना था उसमें भी कोई कुछ नहीं कर सकता तो नेक्स्ट वर्लक अब होने वाला है जी यह रिपोटड़ ली दोस्तों यह रोहिष्षर्मा के लिए आखरी ओडियाई वलकप था क्योंकि इसके बाद रोहिष्षर्मा ओडियाई फॉर्मिट में नहीं दिखेंगे यह मैं नी बोल रहा हूं यह बीशीसियाई का इक नियम बोल रहा है बीश के हो जाएंगे तो उनका कंसाइडरेशन नहीं होगा एंड एट्स वाय शायद वो अगला वल्लकुप जो मोचली बीसी से अभी का निया में उसे साब से खेलते हुए नजर नहीं आएंगे लेकिन रोह शर्मा ने जिस तरह की कपतानी की और इस वल्लकुप में जो क्रिकेट खेला हो सच मुछ एक्सेप्शनल था चाहे रोही तो चाहे वराट उसको एक सल्यूट बनता है इनके सबके लिए एक लाइक जरूर बनता है चलिए दोस्तों आगे बढ़ता है ऐसे बात कर लेते हैं दिन्मर की पाच्छी वड़ी रिपोर्ट की तो एक ख़बर दोस्तों निकल कर आ रही है अगले वर्लक प्के हवाले साखिर कब कहा होगा अगला वर्लक तो इसको लेकर भी दोस्तों अपडेट आ गई है तो सटाइस में साउथ अफरीका जिंबाब्व्य और नामी बिया इन तीन देशों में कम्बाइंड होने वाला है इस हिसाब से यह तीनों देश इस वर्लकप में खेलते हुए नजर आएंगे क्योंकि जाहर है ICC का नियम है जहां पर होस्ट होता है वो खेलता ही है लेकिन हमें जादा इंतिसार नहीं करना पड़ेगा क्योंकि आपको पते ही आप वीडियोस देखते हो जो टीट्वेंटी फॉर्मेट में वर्लकप ह होगा तो जो करेंट टीम है हिंदुस्तान की इसमें से बहुत सारे प्लेयर्स मेजरली सेवंटी परसेंट इसमें से प्लेयर्स हमें अगला वल्लकप दो अगले साल खेलते हो नजार आएंगे मुझा नहीं लगता कोई बदलाव होगा और यहां से वह उम्मीद कर सकते हैं कोशिच रहेगी पूरी हिंदुस्तान की एक-एक हिंदुस्तानियों चलिया दोस्तों आगे बड़ते हैं चट्वी बड़ी रिपोर्ट की तो यशश्वी जैस्वाल की ट्रेडिंग को लेकर अपडेट है वल्लकप खतम हो गया लेकिन आईपल की ट्रेडिंग और नीलामी की उल्टी गिंती शुरू हो गई अगर मैं यशश्वी जैस्वाल की बात करूं तो अभी तक कोई खबर यशश्वी जैस्वाल को लेकर निकल कर नहीं आ रही थी तमाम प्लेयर्स की ट्रेडिंग को लेकर थी लेकिन कुछ अपडेट आईए दरसल दोस्तों यशश्वी ज प्लेयर्स के साथ अगला सीजन खेलेंगे अगर उन्हें इतने पैसे में रिटेन नहीं किया गया तो यशश्वी जैस्वाल ने कहा है कि निलामी में चले जाएंगे चार करोट रुपे अभी तक यशश्वी जैस्वाल को मिल रहे थे लेकिन यशश्वी जैस्वाल ने हाइक मागी है जादा पैसे मागे मेरे साब से दोस्तों यशश्वी जैस्वाल एक्स्ट्रा पैसा मांग सकते हैं क्योंकि अगर यह बंदन निलामी गया ना तो 15-16 करोड रूपर में यशश्वी जैस्वाल के लिए जादा अच्छा है राजस्टान रॉयल्स में चुड़े रहना क्योंकि अगर वो ऐसी टीम में चलेगा जैसे पंजाब ऐसारे जो के हर साल अपने प्लेयर्स बदलती है ऐसी टीम में वो स्टेबल नहीं हो पाएंगे और उनका जो आईपील मे एक स्टेबल करियर चाहिए तो आपको एक स्टेबल टीम के साथ जुड़े रहना चाहिए एंड हमने आईपेल का इतिहास देखा है वो प्लेयर्स बहुत ज्यादा सक्सेस्फुल रहे है जो कि टीम के साथ लगातार जुड़े रहे हैं चाहे कुतना भी पैसा हो तो मेरे सा सबसे यशचवी जस्वाल को अगर आईपेल में स्टेबलीटी चाहिए अच्छा करिए तो उन्हें राजस्तान के साथ जुड़े रहे रहे हैं चाहिए बाकि बहुत करोड हिंदुस्तानी रुपया मागें आपको बता दूँ दोस्तों की रिटेल लिस्ट आने में अभी खफते का समयच हपिस तारिक के आसपास रिटेल लिस्ट आ जाएगी तो इन साथ दिनों में बहुत कुछ घटले वाला है और रिंकु सिंग ने साथ करोड रुपय की जो है वो डिमांड कर दी जाहिर है पचपल लाक रुपय करेंट इस्टिती में केके आर दे रहा है जो क जो की जाहिर है राजिस्तान और जैसवाल की बात अलग है रिंकु सिंग और केके आर की टीम की बात अलग है लेकिन इतना जरूर कह सकते है वाई कि अगर एक टीम के साथ जुड़े रहते हैं ना कोई भी प्लेयर हो तो इस टीम के साथ लॉयल्टी बन जाती है और भले ही लेकिन लंबा करियेर उस प्लेयर को मिलता है क्योंकि आइप बहुत अंसर्टन है आपने दो साल चले आपको 20 करोड मिल गई आपने दो साल नहीं चले तो आपको कोई खरिदार भी नहीं मिला और ऐसी स्थिती में आपका करिया दो तीन साल के लिए फिर वैडिया यह होता है आई पिल में कई खिलाडियों के साथ तो इससे बच के रहने की प्लेयर्स को जरूरत है एंड एक्ट सब्सक्राइब के साथ बहुत पुरा रहा अंग्रेस क्लाडियों का लेकिन 24 के आई पिल से खबर है इंग्लिश क्रिकेट बोर्ड जो है मतलब इसी भी जो है उसने इंग्लिश प्लेयर्स से कहा है कि वह आई पिल आपको पूरा नहीं खेलने देंगे वहिया हम आपको बीच आई पिल से बुला ल लिए कि जो खराब फॉर्म इनका वल्ड कप में रहा था उसका ठीक रहा यह लोग आई पिल पे फोड़ने वाले हैं और अच्छी तरीके से अपने खिलाडियों लगाम लगाने वाले इसका नुकसान इंडियन प्रीमियल लीग को 2024 में कई अंग्रेस प्लेयर्स की अनुप 2024 के आई पिल को लेकर खबर आ गए उनको लेकर मिचल मार्स हो सकता है कि 2024 का आई पिल ना खेले वो डिनाय कर सकते क्योंकि उन्हें रेस्ट चाहिए टीटी वर्ल कप से पहले अब यह जो आस्ट्रेलिया की टीम है यह एसी वैसी टीम नहीं हमने इनको देख लिया मुझे रहना पड़ेगा सब्सक्राइब बड़ी अजीब सी टीम है बड़ी डेंजरस टीम है और मिचल मार्श भी अगला IPL पूरा नहीं खेलेंगे हो सकता है एक भी मैच ना खेलें अब इससे किसको नुकसान होगा क्या दिल्ली को बहुत ज्यादा बताना कॉम्ट बॉक चुप कराया उन्हें बैक अप दिया उन्हें बैकिंग दी और जायरे जरूरी भी था और भाई मैं ज्यादा बोल नहीं पा रहा हूं इस विशे पर क्योंकि यह वर्ली का बहुत कम होते हैं जब हम इस तरह से बाते करते हैं यह वर्ली का हमारा होगा पर नहीं हो पाता है तो कुछ कर नहीं सकते हैं तो यह थी दिनवर की दस बड़ी ख़़रे बताने कौन से कवर आपको अच्छे लगी कौन से नहीं और को यूट्यूब को आपके लिए तो अपनी राय लिखना टेलीग्राम पर ज़रूर जोइन करना लिंक इस दिस्क्रिशन बॉक्स वीडियो को लाइक को शेर करो सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब और नीचे फड़ाव रेट करका बेल आइकन दबाओ